नमस्कार, मैं Savita Shekhawat, मेरी किचन में आपका स्वागत है। आज मैं कैरी की सब्जी बनाने जा रही हूँ। आप इसको कैरी की सब्जी बोले या लौंजी, यह गर्मियों की एक विशेष रेसिपी है। इसको गर्मियों की विशेष रेसिपी इसलिए बोलते हैं क्योंकि कच्चा आम गर्मियों में अधिकतर मिलता है। गर्मियों में गर्मी और तेज धूप के स्ट्रोक से बचने के लिए कैरी बहुत ही उपयोगी है। इस डिश का खट्टा मीठा और मजेदार स्वाद ही इस डिश की खासियत है। तो चलिए जानते हैं इसे कैसे बनाते हैं। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
कैरी ली हमने ढाई सौ ग्राम, एक प्याज लिया है, आठ दस कली लहसुन की, तेल लगेगा छोंकने के लिए, एक कप चीनी, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच सौंफ। सबसे पहले हम कैरी का छिलका निकाल लेंगे। इसको हम ऐसे डंठल निकाल के इस कैरी का पूरा छिलका निकाल लेंगे। और जो हमने एक प्याज और लहसुन लिया है उसका हम पेस्ट बना लेंगे। दोनों कैरी का छिलका हम ऐसे ही निकाल लेंगे। कैरी का हमने छिलका निकाल लिया है। अब हम इसके पीस कट करेंगे। पहले हम कैरी के लंबे लंबे पीस कट कर लेंगे और बाद में उसको हम थोड़े छोटे पीस में कट करेंगे। ये देखिए, इसको ऐसे कट करना है। ये देखिए, हमने प्याज और लहसुन का पेस्ट भी रेडी कर लिया है। अब हम गैस ऑन करके कढ़ाई को गर्म करेंगे। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो हम उसके अंदर तेल डाल देंगे। तेल डाल दिया है हमने। अब हम इसके अंदर सौंफ डालेंगे और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। जब सौंफ हल्के ब्राउन कलर की हो जाएगी तो हम इसके अंदर लहसुन और प्याज का जो पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे और उसको अच्छे से भून लेंगे। सौंफ भून चुकी है। अब इसके अंदर पेस्ट डाल रहे हैं। पेस्ट हमने डाल दिया है। अब हम इसको हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। गैस का फ्लेम कम रखेंगे। कम आंच पर मसाले भूनने से उसका टेस्ट अच्छा हो जाता है। ये देखिए, हमारा पेस्ट भून चुका है। अब हम इसके अंदर हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। इसके बाद में मिर्ची पाउडर डाल देंगे और धनिया पाउडर भी अभी डाल देंगे इसके अंदर। ये देखिए, हमने धनिया भी डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हम धीमी आंच पर पकाएंगे।
मसाले भी अच्छे से भुन चुके हैं, मसाले ने तेल छोड़ दिया है। अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे। पानी आप अपने अनुसार डालिए, आपको कितनी ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी इसके अंदर डाल सकते हैं। पानी डालने के बाद ग्रेवी को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाएं। ग्रेवी को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसको एक उबाल आने तक ढककर पकाएंगे। ये देखिए हमने इसको ढक दिया है। लगभग एक मिनट हो चुका है। ये देखिए हमारी ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब हम इसके अंदर कैरी डाल देंगे। ये देखिए कैरियों को डाल दिया हमने। इसको थोड़ा मिक्स कर देंगे और इसके अंदर शक्कर डालेंगे। शक्कर की जगह आप गुड़ भी डाल सकते हैं, अगर आपको गुड़ पसंद है तो आप उसके अंदर गुड़ भी डाल सकते हैं। और नमक भी अभी डाल देंगे इसके अंदर। इसके अंदर नमक जरूर डालना है, नहीं तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। ग्रेवी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया। अब हम इसको ढककर तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। बीच बीच में हम ढक्कन उठाकर थोड़ा कैरी को चलाते रहेंगे। ये देखिए कैरी थोड़ी फूलने लगी है, इसका मतलब ये जल्दी ही पक जाएगी। इसको हम थोड़ी देर और ढक्कन लगा के पकाएंगे। लगभग तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन हटा के कैरी को चेक करेंगे। ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम इसका पीस चेक करेंगे, कैरी पकी है या नहीं। ये देखिए इसका एक पीस लेंगे हम और उसको चम्मच से काट कर देखेंगे। ये देखिए हमारी कैरी अच्छे से पक चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। इससे ज़्यादा इसको हम नहीं पकाएंगे, नहीं तो कैरी घुल जाएगी। अब इसको हरे धनिए से गार्निश कर लेंगे। कैरी की लौंजी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। यह तीन चार दिन तक खराब नहीं होती है। आप इसको फ्रीज में रखकर खा सकते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपको भी बहुत पसंद आएगी। और आप इसे चपाती या पराठे के साथ खाइए, ये आपको भी बहुत स्वादिष्ट लगेगी। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।